इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Legalization Sir में। सो फ्रेंड, जैसे कि हमने भाग सात स्टार्ट किया था सीपीसी में, जहां पर अपील से संबंधित प्रावधान के बारे में पढ़ रहे थे। तो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं अपील संबंधी साधारण उपबंध, जो धारा 107 से 112 तक में बताया गया है, जिसको आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं। इसके पहले के प्रोविजन हमने कवर कर लिए हैं, ठीक है ना, डिस्कस कर लिए थे। यदि आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या बताया गया है अपील संबंधी साधारण उपबंध के बारे में, जो धारा 107 में क्या है कि अपील न्यायालय की शक्तियां, जो अपील न्यायालय है जहाँ पे अपील की जाती है उस न्यायालय की, उस कोर्ट की क्या शक्तियां होंगी, ये बताया गया है आपका 107 में। सेम इसी प्रकार का प्रोविजंस आपको मिलेगा सीआरपीसी के सेक्शन 386 में, ठीक है ना। तो 386 में क्या है, वहां पर भी अपील न्यायालय की शक्तियों के बारे में बताया गया है। अब यहाँ पे फर्स्ट क्लॉज क्या कहता है इसका, कि ऐसी शर्तों और परिसीमाओं के अधीन रहते हुए जो विहित की जाए न्यायालय, अपील न्यायालय को यह शक्ति होगी कि वह, अब यहाँ पे कौन कौन सी शक्तियां होंगी नीचे पॉइंट्स में बताए गए हैं, ठीक है। तो अब जो अपील न्यायालय होगा क्या कर सकता है, मामले का अंतिम रूप से अवधारण कर सकता है, अर्थात अंतिम रूप से उसका निश्चय कर सकता है, जो निर्णय होगा वह दे सकता है। मामले का प्रतिप्रेषण अर्थात रिमांड कर सकता है। विवादक विरचित अर्थात जो फैक्ट एंड इश्यू होंगे उनको क्या कर सकता है, उनको विरचित कर सकता है और उसके विचारण के लिए, उसके ट्रायल के लिए क्या कर सकता है, निर्देशित करता, कर सकता है। उसके बाद अतिरिक्त साक्ष्य लेने या साक्ष्य कर लिया जाना अपेक्षित कर, अर्थात यदि जो अपील न्यायालय है यदि उसको लगता है कि अतिरिक्त साक्ष्य लिया जाना चाहिए तो वहां पर उस अतिरिक्त साक्ष्य के लिए डिमांड कर सकता है या फिर अतिरिक्त साक्ष्य लेने के लिए अपेक्षा कर सकता है। यहाँ पर ये सिर्फ चार चीजें बताई गई हैं जो अपील न्यायालय की शक्तियां होंगी। I hope आपको इस समझ में आया होगा। उसके बाद है धारा 108। धारा 108 क्या बात करता है, अपीली डिक्रियों और आदेशों की अपीलों में प्रक्रिया, अर्थात जो द्वितीय अपील होती है मान लीजिए, ठीक है ना, जो एक अपील के बाद किसी डिक्री की या फिर आदेश की उसकी जो दूसरी अपील होती है या फिर दूसरे से अधिक कोई अपील की जा रही है, तीसरी अपील हो गई, इनमें क्या प्रोसीजर होगा, क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, ये बताया गया धारा 108 में। तो मूल डिक्रियों के अपीलों से संबंधित, अब मूल डिक्रियों के अपीलों से संबंधित इस भाग के उपबंध जहां तक हो सके, तो यहाँ पर जो मूल डिक्री थी उसके प्रोविजंस कहाँ पे बताए गए हैं, जो आपका सेक्शन 96 से लेकर 99 तक, यहाँ पर जो बताया गया प्रोविजन, 100 से द्वितीय अपील स्टार्ट हो जाती है, तो यहाँ पर जो 96 से 99 तक के प्रोविजंस हैं वहां पर ये लागू होंगे, ठीक, कहाँ पर अपील डिक्रियों के अपील को लागू होंगे। उसके बाद और उन आदेशों के अपीलों को भी लागू होंगे जो इस संहिता के अधीन या किसी ऐसी विशेष या स्थानीय विधि के अधीन किया गया हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो अपीली डिक्रियां हैं या फिर आदेशों की अपील जो की जा रही है तो उनमें क्या प्रोविजन अपनाई अपनाई जाएगी, क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, तो जो मूल डिक्रियों के अपील से संबंधित प्रोविजन है वही चीज यहाँ पर भी लागू हो जाएगी। बस इतनी सी बात बताई गई यहाँ पर।
उसके बाद है धारा 109। धारा 109 में क्या बताया गया कि उच्चतम न्यायालय में अपील कब होगी। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में कब अपील की जा सकती है, ये चीज बताया गया आपका धारा 109 में, जो निम्न दशाओं में उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है। यहाँ पर कुछ कंडीशंस बताई गई हैं, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट में अपील करने के लिए सिविल केस में। तो जो संविधान के भाग 5 के, ठीक है ना, संविधान के जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका भाग 5 के अध्याय 4, जहाँ पर संघ की न्यायपालिका से संबंधित प्रावधान किया गया है, ठीक है ना, जुडिशरी से संबंधित, वहां पर उसके उपबंध के अधीन या फिर भारत के न्यायालयों के लिए अपील के संबंध में उच्चतम न्यायालय जो इस नियम, जो नियम बनाए, उपरोक्त नियम के अधीन रहते हुए किसी उच्च न्यायालय की किसी सिविल कार्रवाई जो अनुच्छेद 133 संबंधित है, ठीक है, किसी निर्णय या डिक्री या अंतिम आदेश की अपील उच्चतम न्यायालय में होगी। तो यहाँ पर किसके अधीन, किन नियमों के अधीन होगी, जो उच्चतम न्यायालय में भाग 5 के अध्याय 4 में जो प्रोविजंस बताएंगे उसके अधीन अपील की जा सकती है उच्चतम न्यायालय में, या फिर भारत के न्यायालयों के लिए जो उच्चतम न्यायालय जो नियम बनाता है उसके अधीन रहते हुए किसी भी उच्च न्यायालय की, अब यहाँ पे किसी उच्च न्यायालय से जो अधीनस्थ कोर्ट है उनकी बात नहीं कर रहा है, यहाँ पर हाई कोर्ट की बात कर रहा है, उनकी जो सिविल कार्रवाई होगी या किसी निर्णय, डिक्री या अंतिम आदेश की अपील उच्चतम न्यायालय में की जा सकती है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन कब की जा सकती है, जब हाई कोर्ट यह प्रमाणित कर देता है, ठीक है ना, हाई कोर्ट एक कंफर्मेशन दे देता है कि मामले में व्यापक महत्व का कोई सारवान विधि का प्रश्न अंतर्विलित है, ठीक है। यदि न्यायालय को ऐसा लगता है कि जो किसी कोई विधि का प्रश्न उत्पन्न हो गया है जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उसको क्या किया जा सकता है, उसका निपटारा किया जा सकता है, या फिर उच्च न्यायालय की राय में उस प्रश्न का विनिश्चय उच्चतम न्यायालय द्वारा आवश्यक है। अर्थात यदि हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि जो प्रश्न उत्पन्न हुए, जो क्वेश्चन अराइज हुए हैं उस केस में, उसका निर्धारण करना सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आवश्यक है, तो वहां पर क्या किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर किया जा सकता है केस और सुप्रीम कोर्ट उसकी सुनवाई कर सकता है। तो यहाँ पर ये बताया गया है, यहाँ पर सिर्फ दो ही कंडीशन बताई गई, यदि हाई कोर्ट कंफर्मेशन दे देता है तभी होगी वहां पर सुप्रीम कोर्ट में किसी सिविल कार्रवाई की अपील, ठीक है। तो ये चीज बताया गया आपका 109 में। उसके बाद है 110, 111, 112, ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ही सिर्फ इतना ही important for judiciary and other exams, law exams, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। यदि आपको समझ में आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching Legalization Sir.